Hello friends, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है शाहिद। दोस्तों का अपने channel L T fashion designer में स्वागत है। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि सूट की बाजू हम किस तरह से अटैच करते हैं। तो सबसे पहले हम बाजू को बनाना बताएंगे, फिर इसके बाद हम किस तरह से हम बाजू को अटैच करते हैं, क्या सही तरीका होता है बाजू को अटैच करने का। तो आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको एक ही बार में अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। फिर भी आपके मन में कहीं पर भी कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इस बाजू की स्टिचिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली थी, इसको हम बनाकर रेडी कर लेते हैं। फिर हम आपको बताते हैं कि किस तरह से हमें इसको अटैच करना है। ये हमारी जो बाजू है तो इसमें से हम एक बाजू के पार्ट को उठा लेते हैं। सबसे पहले तो हम इसका बॉटम फोल्ड करते हैं। तो इस तरह से हम इसका बॉटम फोल्ड कर लेंगे। एक सिलाई हम और लगा लेंगे। अब इस तरह से हम बाजू को उल्टा रखेंगे। रखने के बाद दोस्तों इसकी हम साइड की सिलाई लगाएंगे। तो दोस्तों आपको इसका आर्मोल किस हिसाब से रखना है तो आपको एक बार बॉडी को चेक कर लेना है कि जितना बॉडी में आपका आर्मोल है उसी हिसाब से आपको इसमें सिलाई लगानी है। यदि आप इसमें ज़्यादा सिलाई लगा लेंगे तो आपका जो आर्मोल है वो चढ़ाने में बड़ा या छोटा हो जाएगा। तो इस तरह से आपको नाप कर देख लेना है। नाप कर देखने के बाद ही इसमें सिलाई लगाना है। तो जितना भी आपको यहाँ पर मोरी रखना है तो उस तरह से आप इसमें मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद इस तरह से आप सिलाई लगा लेंगे। इसमें हम एक सिलाई और लगा लेते हैं, जिससे हमें ढीला करना पड़े तो इसको हम ढीला भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम बाजू को बना लेते हैं। बनाने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, इस बाजू को हम सीधा कर लेते हैं। इस तरह से हम इस बाजू को सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद दोस्तों आपको ये देखना है कि इसमें जो गड्ढा वाला हिस्सा है ये हमारा फ्रंट की तरफ रहेगा और ये जो उठा हुआ हिस्सा है ये हमारा बैक साइड की तरफ रहेगा। तो एक बार हम इस तरह से आर्मोल को और बाजू के जो आर्मोल को इस तरह से नाप कर देख लेते हैं कि हमारा किस तरह से आ रहा है। तो इस तरह से नापने के बाद दोस्तों अब हम इसको अटैच करेंगे। तो, तो ये हमारी जो बॉडी है इसको हमने सीधा किया हुआ है, लेकिन हम इसको उल्टा कर लेते हैं और बाजू को हमें सीधा रखना है।
तो इस तरह से हमने सूट की जो बॉडी है उसको हमने उल्टा किया हुआ है और बाजू को हमने सीधा रखा हुआ है। इस तरह से हम नाप लेंगे एक बार फिर से, और नापने के बाद दोस्तों अब हम इसको अटैच करेंगे। तो इस तरह से हम रखेंगे, ये हमारा बैक साइड है और बाजू को हम इस तरह से रखेंगे। ये हमारी बैक साइड है और ये भी हमारी बैक साइड है बाजू की। तो इस तरह से हम सेंटर से इस बाजू को पकड़ेंगे और इस तरह से हम इस आर्मोल के अंदर डाल देंगे। डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेंटर देखना है, इसका सेंटर आपको बराबर करना है। बराबर करने के बाद ये जो मार्जिन है, ये मार्जिन हमारा बैक साइड जाएगा, तो मार्जिन को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इस तरह से बैक में कर देंगे और इसी तरीके से बाजू के मार्जिन को भी हम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और बैक की तरफ कर देंगे। करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसमें हम आधा इंच का मार्जिन लेकर इसमें हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से हम अच्छी तरीके से टाँकी बांधेंगे और यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन लेकर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। दोस्तों आपको आर्मोल खींचना नहीं है और ना ही आपको बाजू खींचना है, अच्छी तरीके से कपड़े को बिठाना है। बिठाने के बाद ही आपको सिलाई लगाना है। आपकी जो सिलाई है वो कम ज़्यादा ना हो, जितना ही आपने मार्जिन लिया है वो मार्जिन बराबर रहना चाहिए। और ये जो कंधी का मार्जिन है, ये मार्जिन हमारा बैक साइड की तरफ जाता है। इस तरह से हमारी ये अटैच हो गई है। तो अटैच करने के बाद आपको इसमें इंटरलॉक या ओवरलॉक कर लेनी है। अब हम आपको इसको सीधा कर कर दिखा देते हैं किस तरह से हमारी ये बाजू अटैच हुई है। इस तरह से ये जो है हमारी बाजू अटैच हो गई है। बहुत ही अच्छी तरीके से ये हमारी बाजू अटैच हुई है, कोई भी हमारी इसमें सिलबट नहीं है। और इस तरफ से भी हम आपको दिखा देते हैं। तो आप इस तरह से बाजू को अटैच करेंगे तो आपकी बाजू में कभी भी कोई मिस्टेक नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।